हाय फ्रेंड्स, और मैं गीता आज आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया विषय पर लेकर के वीडियो। और विषय आज का बहुत ही अलग है क्योंकि प्रोडक्ट रिलेटेड तो है ही, लेकिन एक ऐसी चीज़ की जानकारी मैं दूंगी जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, और वो है को क्यू टेन। को क्यू टेन क्या आपने कभी सुना है? और अगर सुना भी है तो ये हमारे शरीर के भीतर ही बनता है। विटामिन जैसा ही पदार्थ माना जाता है इसको, और ये हमारे शरीर के भीतर ही बनता है। लेकिन ये शरीर में अगर बनना कम हो जाए, क्योंकि एक टाइम के बाद हमारे शरीर में जो चीज़ें बनती हैं अगर हम उसका रख रखाव ढंग से नहीं करते तो वो धीरे धीरे बनना कम हो जाता है। और को क्यू टेन माना ही जाता है एनर्जी बूस्टर, यानी ऊर्जा को ज़्यादा देने वाला जो भी हमारे शरीर में ज़रूरत पड़ती है। और माइटोकॉन्ड्रिया ये माना ही जाता है ये हमारा पावर बूस्टर का प्लेस है, और इस जगह पे ही ये पाया जाता है और वहीं से हमें एनर्जी मिलती है पूरी बॉडी को। अगर आपकी बॉडी में को क्यू टेन जो एंजाइम होता है ये कम होने लगता है तो क्या इसके दुष्प्रभाव होते हैं? आप मधुमेह जो टाइप के टू जो होते हैं वो होने शुरू हो जाती हैं। न्यूरो रिलेटेड जो डिजीज़ेस होती हैं जो कि बहुत प्रॉब्लम वाली होती है और काफ़ी ज़्यादा खर्च भी होता है इन सब चीज़ों में, वो होने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो बहुत सारे जो एनर्जी रिलेटेड जो वर्क है वो आप नहीं कर पाते हैं। एनर्जी आपकी बॉडी में बहुत कम प्रोड्यूस होती है, इस वजह से जो डेली जो आपके जो काम धंधे हैं उसमें आपको प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। तो आप सोच के देखो कि ये को क्यू टेन एंजाइम जो होते हैं ये अगर कम होने लगे तो हमारे जो डेली लाइफस्टाइल है ये कैसा हो जाएगा। अब ये जानते हैं कि को क्यू टेन जो एंजाइम है ये हमें कहाँ कहाँ कैसे कैसे लाभ देते हैं। अब इसके बाद जानते हैं इसके लाभों के ऊपर में। अब जानते हैं कि को क्यू टेन एंजाइम जो हमारे शरीर में बनता है उसके क्या-क्या लाभ हैं, और अगर ये कम होता है तो ये तो मैंने बताया ही कि क्या-क्या हो सकता है। और लाभ की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला नंबर आता है ऊर्जा, एनर्जी, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में ही ये बनता है और माइटोकॉन्ड्रिया माना ही जाता है पावर हाउस, और वहाँ पर जो एटीपी हमारे जो अणु होते हैं ये हमारे जितने भी एनर्जी के सोर्स होते हैं उसको बॉडी में स्थानांतरित करता है ताकि हमारा जो बॉडी है वो एनर्जी से भरपूर रहे। और अगर यहाँ पर आप सोच रहे हो कि ये अगर कम होता चला जाता है टाइम टू टाइम तो हमारा मेंटली जो है, मेंटली और फिजिकली यहाँ पर दोनों पर इसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है और मेंटली और फिजिकली हम पूरी तरह से कमज़ोर हो जाते हैं। अब आते हैं को क्यू टेन एंजाइम के दूसरे लाभ के ऊपर में, हार्ट हेल्थ। ये बहुत बड़ा पोषण है हमारे भाई शरीर का, क्योंकि हम जब तक हमारा हार्ट अच्छा रहता है तब तक भाई हम जिंदा रहते हैं। तो यहाँ पर भी इसका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि हृदय की जो मांसपेशियाँ होती है, जो मसल्स होते हैं, यहाँ ये पाया जाता है खुद वहीं पर, और वहाँ पर हमारा जो ब्लड प्रेशर है उसको काफ़ी अच्छा रखने में मदद करता है, मांसपेशियों को अच्छा रखता है। और इसके साथ साथ ऑक्सीडेटिव क्षति जो होती है हार्ट में हमारे हृदय में जो ऑक्सीडेटिव क्षति होती है उसको कम करता है और मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। अब आते हैं कोक्यू एंजाइम के और भी लाभों के ऊपर। मेंटल हेल्थ, ये बहुत बड़ा भाग है भाई हमारे शरीर का, क्योंकि जितने भी काम हम करते हैं, चाहे वो अपने हाथ हिलाते हैं, पैर हिलाते हैं या आँख झपकाते हैं, कहाँ से होता है? जब तक हमारा मस्तिष्क यहाँ पर संवेदनशील नहीं होगा ये हम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर भी एनर्जी जो होती है, एनर्जी जो आती है जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के एटीपी से आती है, तो यहाँ पर भी एनर्जी का सोर्स अगर माना जाए तो कोक्यू एंजाइम टेन ही होता है। और अगर आपका मस्तिष्क सही ढंग से काम नहीं कर रहा है तो आपको ज़रूर चेक करना चाहिए कि आपकी बॉडी में कोक्यू टेन एंजाइम का जो है भाग है वो कितना है। अगर कम हो रहा है तो सही में आपका ब्रेन हेल्थ जो है या मेंटल हेल्थ है ये कम होता चला जाएगा। और यहाँ पर मेंटल हेल्थ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगर उसको आपको अच्छे ढंग से काम करवाना है तो आपकी बॉडी में कोक्यू टेन एंजाइम ज़्यादा होना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट बेनिफिट के ऊपर में। नेक्स्ट बेनिफिट मतलब हमारा स्किन हेल्थ। अब देखिए नेक्स्ट स्किन हेल्थ के लिए भी कोक्यू एंजाइम का बहुत बड़ा हाथ होता है, बहुत बड़ा रोल है इसका, क्योंकि असमय अगर आपके स्किन पर झुर्रियाँ आ रही हैं, फाइन लाइंस आ रहे हैं, तो आपको ज़रूर चेक करना चाहिए कि कोक्यू एंजाइम क्या कम हो रहा है। और अगर ये ऐसा हो रहा है आपके साथ तो, तो ज़रूर कोक्यू एंजाइम आपको संपूरक आहार के तौर पर लेना चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी के भीतरी पार्ट से बनने वाला ये है। और अगर ये कम होता है तो ऑक्सीडेटिव क्षति तो भाई हो ही रही है। ऑक्सीडेटिव क्षति ये मेन कारण हो सकता है आपकी स्किन पे झुर्रियाँ लाने में और फाइन लाइन्स लाने में। और कोक्यू एंजाइम जो होता है ये ऑक्सीडेटिव क्षति से रोकता है, हमारे स्किन में जो है एक लचीलापन लाता है। और जितने भी बाहरी चीज़ों से अगर क्षति हुई है आपकी स्किन के सेल्स की, तो उसको बहुत ही अच्छा करने में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। अब आते हैं कोक्यू एंजाइम के नेक्स्ट लाभ के ऊपर। अरे ये लाभ तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं। मैं बात कर रही हूँ फर्टिलिटी के बारे में। और यहाँ पर चाहे मेल हो चाहे फीमेल, अगर सही में उनकी फर्टिलिटी कम हो गई है, एक समय आते आते फर्टिलिटी कम हो जाती है, प्रजनन क्षमता जो होती है वहाँ पर अंडाणु और शुक्राणु जो होते हैं वो बिल्कुल भी कमज़ोर हो जाते हैं। इस वजह से फर्टिलिटी कमज़ोर हो जाती है और यहाँ पर भी ऑक्सीडेटिव क्षति होने का ही कारण हो सकता है। यहाँ पर भी कोक्यू एंजाइम जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा लाभ करता है, क्योंकि अंडाणु और शुक्राणु अगर कमज़ोर हो जाते हैं तो ही फर्टिलिटी में प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो यहाँ पर ये दोनों को मजबूत करने के लिए इसके संपूरक आहार का यूज़ किया जाता है। कोक्यू एंजाइम का नेक्स्ट लाभ जो होता है वो कैंसर पेशेंट पर भी देखा गया है। और यहाँ पर कैंसर बहुत ही बड़ा हो जाता है, यहाँ पर रूप जो होता है कैंसर अगर किसी को हो जाता है बहुत तकलीफ होती है, और कैंसर की कोशिकाओं में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है कोक्यू एंजाइम टेन। और ये क्या लाभ करता है, कैंसर की जो कोशिकाएं होती हैं उनको बढ़ने में समय जो होता है उसको ये धीमा कर देता है, और ऑक्सीडेटिव क्षति जो होने वाले होते हैं बॉडी के ऊपर में उसको बहुत ज़्यादा कम कर देता है ये, जिस वजह से जो कोशिकाएं होती है काफ़ी धीरे-धीरे अपना काम कर पाती है। और कैंसर से अगर रोकथाम चाहते हैं आप, पहले से आप सोचते हैं कि नहीं हमें कभी लाइफ में कैंसर ना हो, तो कोक्यू एंजाइम का यूज़ ज़रूर करना चाहिए एक समय होने के बाद। कोक्यू एंजाइम टेन जो होता है ये फेफड़ों से संबंधित रोग में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। सीओपीडी के बारे में आप सभी जानते हैं, और यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है ये, और जो हमारे जो फेफड़े होते हैं उसको काफ़ी ज़्यादा मजबूती प्रदान करता है ये। अब इतने सारे लाभ तो हमने बता दिए, आखिर इतना सब कुछ देता है कोक्यूटेन। और कोक्यूटेन आखिर एंजाइम जब कम हो जाए बॉडी में तो इसको कैसे बढ़ा सकते हैं? इसका केवल एक ही तरीका है, तरीका है इसको सप्लीमेंट के तौर पे हम अपनी बॉडी में बढ़ा सकते हैं। अब सप्लीमेंट, अब ये भी सोचना ज़रूरी हो जाता है कि कौन सा सप्लीमेंट सही में सही होगा हमारे शरीर के लिए। तो मैं ऑलवेज बात करती हूँ Nutrilite के बारे में, जो कि Amway का बहुत ही प्रेस्टिजियस ब्रांड है और काफ़ी पुराना ब्रांड है। अगर देखा जाए तो सप्लीमेंट में नंबर वन है। और सप्लीमेंट आखिर हमारे खाने पीने से जो चीज़ें की कमी रह जाती है, जो कि हमें मिलनी चाहिए थी बॉडी में, उसकी कमी को ही ये कंप्लीट करता है। खाने पीने का साथ साथ अगर हम सप्लीमेंट का यूज़ करते हैं तो जो कमियां बॉडी में रह जा रही है उसको ये कंप्लीट करता है। मैं बात कर रही हूँ कोक्यूटेन एंजाइम की, और यहाँ पर मैं सप्लीमेंट के बारे में बात करती हूँ तो केवल Nutrilite की। अब Nutrilite के कोक्यूटेन आखिर इसमें है क्या, अब यहाँ पर थोड़ी इसकी भी जानकारी लेते हैं। अब Nutrilite का जो Coenzyme Q10 है ये साइट्रस कंसनट्रेटेड के साथ में आता है और साइट्रस बायोफ्लेवोनॉइड है जो कि बहुत ही बड़ा शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है। और यहाँ पर एंटीऑक्सीडेंट क्षति ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है हमारे शरीर में। तो यहाँ पर इसका स्तर तो सुधरता ही है कोक्यूटेन का भी, और इसमें साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट क्षति भी जितनी कंप्लीट हो रही है हमारी बॉडी में, उससे भी शरीर को रक्षा प्रदान करता है। तो इतने सारे गुण हैं इस प्रोडक्ट में, और इस प्रोडक्ट के साथ साथ आप बहुत ही अच्छा एक ऊर्जा वाला शरीर भी पा सकते हैं जिसमें हमेशा ऊर्जा स्थानांतरित होती रहेगी। हमारा मेंटल हेल्थ, हमारी प्रजनन क्षमता, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों में ये बहुत ही अच्छा काम करता है। और इन सब चीज़ों को अगर आप अच्छा करना चाहते हो तो ज़रूर ये प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। अब आती हूँ उसके यूज़ के ऊपर में, आखिर यूज़ कौन लोग कर सकते हैं, कितना कैसे यूज़ करना है। इसे केवल वही लोग यूज़ कर सकते हैं जो 12 साल प्लस है और जिसमें इस तरह के कारणों को देखा गया है, वही लोग कृपया करके इसे यूज़ करें। और कुछ अगर कुछ ऐसे कंडीशन है बॉडी में जिसमें आप बहुत तरह की मेडिसिन आप यूज़ कर रहे हो तो ज़रूर डॉक्टर से परामर्श लेकर के इसका यूज़ करें। 12 साल से ऊपर है जो भी इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। जिनकी बॉडी में कोक्यूटेन बनना कम हो चुका है तो उन्हें तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अब डोजेस कितने रहने चाहिए इसके? डोजेस आप 1 से 4 ले सकते हो। अपने ज़रूर डॉक्टर से परामर्श लेकर इसका यूज़ करना शुरू कीजिए, क्योंकि ये स्पेशल प्रोडक्ट है। कोई यूं ही ऐसा नहीं है कि हम इस तरह ही लेते चले गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करके इसके इस तरह के प्रोडक्ट का यूज़ करें। और यहाँ पर इतने अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स हैं भाई, हमारे शरीर बहुत बड़ा कीमती चीज़ दिया है भगवान ने, तो इस कीमती चीज़ का ख्याल रखना सीखिए। और ये यूं ही नहीं मिला है, भगवान ने हमें बहुत ही प्योर बना करके भेजा था, लेकिन हमारा जीवन शैली ऐसा होता चला गया कि इस प्योर चीज़ को हमने काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में डाल दिया है। तो इतने अच्छे अच्छे सप्लीमेंट है हमारे पास Nutrilite के, जिसे हम लेंगे तो हमारा स्वास्थ्य बहुत अच्छा ही हो सकता है। बिल्कुल भी बस पॉजिटिव माइंडसेट से इसको यूज़ कीजिए। अगर किसी तरह की बीमारी से आप ग्रसित हैं तो ज़रूर अपने डॉक्टर से परामर्श लेकर ही इस तरह के प्रोडक्ट का यूज़ कीजिए।
सो, यहाँ तक थी प्रोडक्ट की जानकारी और पूरा वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको समझ में आए कि कोक्यू एंजाइम टेन कहाँ कहाँ हमें यूज़ करना चाहिए। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर मुझे पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि इस तरह के ऑसम कंटेंट हर किसी के पास पहुँचे। So keep watching and thank you.